बारिश और बाढ़ के कारण पूरे मध्य और पश्चिमी भारत में हाहाकार मचा हुआ है। छत्तीसगढ़ से गुजरात और महाराष्ट्र तक भारी बारिश अपने साथ सब कुछ बहा ले जा रही है। गुजरात के हालात सबसे ज्यादा खराब हैं, तो वहीं महाराष्ट्र में बाढ़ और बारिश से अब तक निन्यानवे लोगों की मौत हो चुकी है। मौसम विभाग ने मध्य भारत के इन राज्यों के साथ साथ आज केरल में भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। गुजरात में बाढ़ और बारिश ने कहर बरपा रखा है। कई जगहों पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया जा रहा है। वडोदरा में एनडीआरएफ की टीम ने संभोई में करीब 178 लोगों को मुसीबत से निकाला। वहीं नवसारी में कोस्ट गार्ड की टीम ने हेलीकॉप्टर के जरिए दो महिलाओं और एक बच्चे का रेस्क्यू किया। एमपी के नर्मदापुरम में लगातार भारी बारिश ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। ये तस्वीरें देखिए, पानी किस कदर लोगों के घरों में बुरी तरह से घुसता हुआ नजर आ रहा है। बारिश के कारण लोग अपने घरों के अंदर ही सही तरीके से बैठ नहीं पा रहे हैं। बारिश के कारण कई इलाकों में जल भराव हो गया है। बारिश के चलते एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग पानी में, कमर तक पानी में जाने को मजबूर हैं। बाढ़ और बारिश ने कहर लगातार जारी किया है। एनडीआरएफ की रेस्क्यू टीम लगातार ऑपरेशन में लगी है। लोगों को राहत बचाव कार्य में लगी हुई है, लोगों को सुविधाएं मुहैया करा रही है। बारिश और बाढ़ के कारण पूरे मध्य और पश्चिमी भारत में हाहाकार मचा हुआ है। छत्तीसगढ़ से गुजरात और महाराष्ट्र तक भारी बारिश अपने साथ सब कुछ बहा ले जा रही है। गुजरात के हालात सबसे ज्यादा खराब हैं, तो वहीं महाराष्ट्र में बाढ़ और बारिश में अब तक निन्यानवे लोगों की मौत हो चुकी है। मौसम विभाग ने मध्य भारत के इन राज्यों के साथ साथ आज केरल में भी भारी बारिश का लगातार अलर्ट जारी किया गया है।